पहले रुकातेक और बड़ी खबर की तरफ आपको बता दे बड़ी खबर संक्रबन रोपने के लिए गाओं में बनाए जाएंगे माइक्रो कंटेंडमेंट जोन तो ये बड़ी कबर आपको बता रहे हैं संक्रबन रोपने के लिए अब गाओं में कंटेंडमेंट जोन बनाए जाएंगे राजसरकार ने ये फैसला लिया है लकतार बड़ते संक्रबन को देखते हुए अगरामी चेतरों में से इनका पालन किया जाएगा तो तसी को बता दे संक्रबन रोकने के लिए बारह कुरोना संक्रमें तबिलने पर प्रसाशन ने गाओं को माइक्रो कंटेंडमन जोन घोशत कर दिया है तो आपको बता दे लगतार वरते मामलों को देखते हुए राजसरकार ने गाओं को अब माइक्रो कंटेन्मेंट जोना बनाने की बात यहां पे की है सखती के साथ अब रोका जाएगा संक्रमन को तो इसी पर और जानकारी के लिए हमारे साथ सम्वाद आता अंकुष वाजपे हमारे साथ जुड़ गहें अंकुष जिस तरीके से लगतार संक्रमन बढ़ रहा है उसको देखते हुए अब गाओं की अगर हम बात करें तो गाओं में अब संक्रमन रोकने के लिए माइक्रो कंटेन्मेंट जोना बनाये जाएंगे जी बिलकुल इरम जिस तरह से हम गाओं की बात करने गाओं में जो संक्रमन फैल रहा है वो एक सिंता का विशच जरूर प्रदेश सरकार के लिए बना हुआ है लगातार सीम ने भी दो दिनों पहले जो खासतार अपने संबोधन में ग्रामिन इलाकों की जनता से आवान किया था कि वो ये कोशिश करें कि वो अपने गाओं में खोडी कुरुना काल में कर्फिय लगा लें अब आइसे में ये फैसल लिया गया है कि जिन गाओं में कोरुना संक्रमन ज्यादा है वहाँ पर माइक्रो पंटेंडमेंट जोन बना कर कोरुना संक्रमन को सफ़ती से रोका जाएगा और जो गाओं है चोते गाओं है वहाँ पर समीथिया बनाए जाएगी जो कि घर ज़र जाकर सर्वे करने का काम करेंगी और यहाँ पर जाट भी होगी और मरीज अगर कोई कुरुना संक्रमन पर पाया जाता है जी तो उसका तुरंत उप्शार जो हो किया जाएगा क्योंकि जो लोग होते हैं वो अगर उनको हलका भुखार भी आता है यह कुछ तो थोड़ी सी लापरवाही बरत लेते हैं और यही लापरवाही आगे चलकर भारे पर लियाने कि कुरुना में ऐसा होता है कि अगर आप लापरवाही बरतेंगे तो आप खुद के लिए नहीं बलकि हैं पर्वार के लिए और अपने परोसी के लिए पॉर अपने बर्वाव की लिए खना बब्बनागे जाएंगे लापरवाई नहीं ब्डेकी जाएगी बिल्कुल है बहुत शुक्रिया अंकुष पूरी जानकारी के लिए यहां पे तो लगता संक्रमन को देखते हुए राजसरकार का फैसला राज संक्रमन रोखने के लिए अब गाओं में माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाए जाएंगे अब ग्रामीन चेटरों में सक्ती के साथ रोका जाएगा संक्रमन